डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का channel. तो देखिए ये वीडियो है आप लोगों को क्लास इलेवेंथ के जो लोग आर्ट्स लिए हैं उनका है इतिहास। इतिहास यानी हिस्ट्री। हिस्ट्री का जो चैप्टर है ये वन है, यानी Chapter 1, यानी समझिए एकदम पहला वीडियो जो कि आप लोग देख रहे हैं इतिहास अध्याय जो है आप लोग को एक, जिसका पाठ के नाम का जो नाम है आप लोग को समय की शुरुआत से। समय की शुरुआत से, जैसे समय के जब शुरुआत हुआ ना तो समय की शुरुआत से है आप लोग को। इसमें आप लोग को एनसीईआरटी पैटर्न पे है, तो इसलिए आप लोगों को थोड़ा सा भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं गया है। हर क्वेश्चन या हर टॉपिक को इसमें शामिल कर लिया गया है। जितने भी सारे क्वेश्चन एग्जाम के लिए आप लोग को बनते हैं वो सारा तैयार कर लिया गया है। हालाँकि आप लोग थोड़ा सा इग्नोर करके पढ़ते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इलेवेंथ का एग्जाम जो होता है सही तरीक़ों से नहीं होता है, सही मायने में नहीं होता है। लेकिन फिर भी आप लोग को नॉलेज के लिए ये पढ़ना बहुत अति आवश्यक है। खैर आप लोग को ट्वेल्थ का ही एग्जाम में आप लोग को आता है, लेकिन इलेवेंथ भी आप लोगों को पढ़ना आवश्यक है। अब यहाँ पे देखिए इलेवेंथ यानी आप लोगों को सबसे पहले आप लोग जानेंगे मानव से, क्योंकि मानव आया तभी तो मान लीजिए समय बना, समय आया, या जो भी दुनिया दिखा या जानकारियाँ मिली, खोज हुआ, विकसित हुआ, सब के सब जो है मानव के आने के बाद ही हुआ है, आप सभी को पता है। तो यहाँ पे चलिए हम समझेंगे आप लोगों को। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है आप लोगों को देखिए मानव, ठीक है, छप्पन लाख वर्ष पहले पृथ्वी पर ऐसे प्राणियों का प्रादुर्भाव हुआ जिन्हें हम मानव कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? मानव। और मानव का जो प्रादुर्भाव हुआ यानी उत्पत्ति हुई, यानी यहाँ पे उत्पत्ति हुई, वो कब हुई? छप्पन लाख वर्ष पहले। कितना वर्ष पहले? छप्पन लाख वर्ष पहले, ठीक है। आधुनिक मानव एक लाख साठ हजार साल पहले पैदा हुआ। आधुनिक मानव जिसे मान लीजिए नया मानव, जिसे हम लोग क्या हैं, वन मानुष नहीं है, मतलब हम लोग आधुनिक मानव हैं, है कि नहीं? जैसे हम लोग जैसे चिंपैंजी या गोरिल्ला, मतलब ये जो बंदर की प्रजातियों जैसा नहीं है, हम लोग डेवलप मानव हैं। मतलब हम लोग में जैसे पूंछ नहीं है, बंदर में या चिंपैंजी में आप लोगों को पता ही है कि पूंछ है या पूंछ होता है। तो डार्विन क्या बताए थे कि हम लोग बंदर की प्रजाति में से हैं, लेकिन हम लोगों में पूंछ नहीं है जी। तो ये जो मतलब आधुनिक मानव कहा जाता है, तो आधुनिक मानव जो जन्म लिया या पैदा हुआ एक लाख साठ हजार वर्ष पहले। आधुनिक मानव के सिद्ध उद्भव के दो सिद्धांत हैं। आधुनिक मानव के उद्भव, उद्भव कहने का मतलब हुआ आधुनिक मानव के उत्पत्ति या पैदा कब हुआ या अस्तित्व कब से मिलने लगा, आधुनिक मतलब नए मानव के। तो यहाँ पे उसकी दो सिद्धांत है। अब यहाँ पे पहला है क्षेत्रीय निरंतरता मॉडल सिद्धांत। क्षेत्रीय निरंतरता मॉडल सिद्धांत। अब ये कौन सा मॉडल होता है जी आप लोगों को जानना है, जैसे ये मॉडल या ये सिद्धांत कैसा है। देखिए अनेक क्षेत्रों में अलग-अलग स्थानों पर मानव की उत्पत्ति हुई है। जैसे मान लीजिए अनेकों क्षेत्र में अलग अलग मानव की उत्पत्ति हुई है, थोड़ा अलग अलग ही मानव रहेगा। जैसे अलग अलग क्षेत्र में जन्म लेगा तो अलग अलग मानव ही होगा, आप सभी को पता है। यहाँ पे तो क्षेत्रीय निरंतरता मॉडल का था। क्षेत्रीय निरंतरता माने क्षेत्र पे निर, के निरंतर, क्षेत्र के निरंतर उसका जन्म होगा, मतलब जिस तरह का क्षेत्र माहौल रहेगा उस टाइप का वो इंसान या मानव पैदा हुआ होगा, है कि नहीं? तो चलिए, तो क्षेत्रीय निरंतरता सिद्धांत हो गया। अब देखिए प्रतिस्थापन का सिद्धांत। प्रतिस्थापन क्या कहता है? तो कहीं एक जगह से हटा के दूसरा जगह जाना, ये आप लोगों को प्रतिस्थापन कहलाता है, ठीक ना। तो मानव का उद्भव अफ्रीका में हुआ था। उद्भव यानी जन्म या उत्पत्ति जो हुआ था कहाँ हुआ था? अफ्रीका में। ये प्रश्न आप लोग को कई बार एग्जाम में देता है, आप लोग को ट्वेल्थ के एग्जाम में भी देता है, कंपटीशन क्षेत्र में भी बहुत सारा प्रश्न पूछता है। तो इसलिए इलेवेंथ आप लोग को पढ़ने का मेन मोटिव होना चाहिए, हम कंपटीशन क्षेत्र में अव्वल रहेंगे, अच्छा रहेंगे, इसलिए आप लोग इलेवेंथ पढ़ना जरूरी है। नहीं तो आर्ट्स के एग्जाम देने वाला लड़का डायरेक्ट बारहवीं क्लास के तीन चार महीने, पाँच महीने, छः महीने पढ़ता है, अच्छा खासा नंबर आता है। तो उस तरह के नहीं बनिए आप लोग, धीरे धीरे करके पढ़ते चलिए, जानकारी लेते चलिए, है ना। चलिए, तो हम लोग का जो जन्म हुआ है या उद्भव हुआ है कहाँ हुआ है? अफ्रीका में हुआ है, वो भी अफ्रीका के जंगलों में हुआ है ना। वहाँ से भिन्न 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 मतलब अलग अलग इलाकों में फैले। वहाँ जन्म जब हो गया इंसान का, वहाँ उत्पत्ति हुआ, वृद्धि कर लिया, तो फिर अलग अलग स्थानों पे लोग भागते गए, चलते गए, चलते गया। नहीं तो अफ्रीका के जंगलों में हुआ था मानव का उद्भव या मानव का जन्म, ठीक ना। आ, आगे यहाँ पे आप लोगों को बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे देखिएगा पुरातत्वविद, पुरातत्वविद देखिएगा, यानी कहने का मतलब आप लोग को, जैसे कोई भी मानव है या पहले जो जमाने के हैं तो कैसे पता चला होगा उन लोगों को खुदाई या उन लोगों का अस्तित्व देखने से। तो यहाँ पुरातत्वविद यह वह वैज्ञानिक है जो मानव इतिहास का अध्ययन खुदाई से मिले। क्या है? खुदाई से मिले। तो वैसा विज्ञान है तो मानव के जो अध्ययन के खुदाई खुदाई किया गया तब उसका अध्ययन किया गया या उसके अवशेष मिले, तो अवशेषों के अध्ययन के द्वारा करता है। अवशेषों क्या किसके द्वारा? अध्ययन के द्वारा, माने अवशेष जो अवशेष मिल गया। पहले के लोगों में माने मरता था उस समय का हड्डी या उस समय का मृत भांड माने बर्तन वगैरह, उस समय के घर या उस समय का औजार, उस समय का सिक्का, ये सब मतलब मिलता गया तो लोगों को उसके बारे में उसकी माने वो ये सब मिला तो अवशेष था, तो अवशेष मिला तो उसके बारे में क्या हुआ, अध्ययन मिला चाहे उसके बारे में खोज हुआ, ठीक ना। चलिए, आदि मानव के इतिहास की जानकारी प्रमुख स्रोत, जैसे आदि मानव, आदि मानव आप लोग देखे होंगे कभी मोबाइल या टीवी में आप लोग देखे होंगे कि पूरा एकदम पूरा शरीर में बाल रह रहा है, जो खोपड़ी है बहुत कम विकसित हुआ है, धंसा हुआ है, मुंह एकदम बंदर के जैसा, एकदम जानवर के जैसा है, आ, थोड़ा सा टेढ़ा होकर ऐसे ऐसे चलता था, तो मतलब बंदर के जैसा इस तरह का मानव था, तो आदि मानव कहलाता है। एकदम कही ना माने आदिवासी नहीं, आदि मानव, तो आदि मानव अलग हो गया, ठीक ना। तो आदि मानव का इतिहास है तो उसके बारे में ही हम लोग जानकारी लेंगे। जीवाश्मों द्वारा, कौन द्वारा मिला है? जीवाश्म द्वारा। आपको सर जीवाश्म मतलब आप लोगों को फूलिस फॉसिल होता है, फॉसिल है ना। अब फॉसिल जो होता है, फॉसिल का मतलब क्या होता है?
देखिए, फॉसिल का मतलब ये हो गया, जैसे मान लीजिए यहाँ दीवार है, इधर भी दीवार है तो इधर दीवार है तो मान लीजिए कोई जानवर यहाँ आके मर गया तो मर गया तो उसकी अस्थियाँ क्या हुआ, यहीं पर चिपक गया, रह गया, यहीं पे सड़ गया और इसी दीवार से चिपकते जाएगा और यहाँ पे कुछ दीवार में दाग या धाबा या उस तरह का माने अवशेष या गड्ढा कर देगा। तो अगर मान लीजिए कोई सौ बरस के बाद इसको खुदाई करेगा चाहे देखेगा तो क्या मिलेगा यहाँ कि जानवर के हड्डी जैसे जैसे स्थान होते हैं यहाँ पे दबा हुआ है, यहाँ पे दाग दिख रहा है। तो इस प्रकार क्या होते हैं, फॉसिल होते हैं। क्या होते हैं? फॉसिल मतलब जीवाश्म होते हैं, ठीक ना। अच्छा, अब पत्थरों के औजार, जैसे आप लोग को पता है कि आदि मानव के जो है औजार जानवर के शिकार करने के लिए पत्थर का यूज करता था, पत्थर को नुकीला बना देता था और उसी को खोब खोब के मार देता था, है कि नहीं। तो आप लोग को आदि मानव के जो है प्रमुख ये क्या है, स्रोत है कि यहाँ से मिला है तब हम लोग जाने हैं कि आदि मानव पहले था। आदि मानव द्वारा गुफाओं में की गई चित्रकारी है, चित्रकारियाँ, जैसे आदि मानव जो था ना गुफा में चित्रकारी कर रहा था, चित्रकला, ए, किसी औरत के चित्र बना देना, आदमी के चित्र बना देना या अन्य इसी तरह से काम काज करता था, गुफाओं में चित्र बना देता था, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं आप लोगों को जीनस, यहाँ पे आप लोगों को जीनस, अब कहेंगे सर यहाँ पे जीनस जो है हम लोग बायोलॉजी में पढ़ने वाला है, तो देखिए आप लोग को जस्ट अगर बायोलॉजी पढ़ेगा इलेवेंथ के बायोलॉजी ना, तो उसमें भी आप लोग को जीनस पढ़ने के लिए आएगा, बायोलॉजी में भी पढ़ने के लिए आएगा। तो देखिए आप लोग को इलेवेंथ का बायोलॉजी पढ़िए या इतिहास, थोड़ा बहुत कुछ कुछ बात मिलता है, तो इसीलिए तो आप लोग को साइंस हो या आर्ट्स लगभग लगभग उसी टाइप के माहौल बना के दे देता है कि आप लोग का मानसिकता थोड़ा सा डेवलप हो जाए। तो इसलिए पढ़ना चाहिए। साइंस वाला बच्चा तो पढ़ रहा है, रेगुलर कोचिंग कर रहा है, वीडियो देख रहा है, लेकिन आर्ट्स वाला बच्चा जो है जल्दी वीडियो ना देखता है ना क्लास करता है, इसलिए उन लोगों को मानसिकता थोड़ा डेवलप नहीं हो पाता। लेकिन देखेगा तो दोनों डेवलप हो जाएगा, मानसिकता डेवलप रहेगा, साइंस हो या आर्ट्स हो, ठीक ना। चलिए यहाँ पे आगे देखिए, इसके लिए हिंदी में वंश शब्द का प्रयोग किया गया है। जीनस का मतलब हिंदी में क्या होता है, इंग्लिश में जीनस, इंग्लिश में क्या होता है, जीनस होता है। जीनस का मीनिंग होता है G E N U S, genus. तो जीनस हिंदी में क्या कहा जाता है, वंश, ठीक ना, वंश का प्रयोग किया गया है। उसके बाद आ जाइए अब जीवाश्म में, क्या आ जाइए जीवाश्म में। जीवाश्म मतलब फॉसिल, ठीक। पुराने पौधे, अभी बताए ना आप लोगों को, जैसे दीवार पे कुछ जानवर का दिख जाए अवशेष या पेड़ पौधा सड़ जाए वहाँ पे धब्बा या गड्ढा दिखने लगे, पुराने पौधे जानवर या मानव के उन अवशेषों या छापों के लिए, किसके लिए, छापों के लिए प्रयुक्त किया जाता है, उसके छाप के लिए प्रयुक्त किया जाता है, है ना, जो एक पत्थर के रूप में, किस रूप में, तो पत्थर के रूप में, पत्थर के रूप में बदल कर अक्सर किसी चट्टान में समा जाते हैं। बताएँ कि नहीं कि दीवार जैसे है, मान लीजिए कोई जानवर मर गया तो वो जानवर जो है दीवार में थोड़ा सा गड्ढा कर दिया, उसका हड्डी चिपकने से गड्ढा हो गया, वहाँ पर दाग हो गया, तो इस तरह से दिखने लगेगा। तो ये अक्सर क्या होते हैं, पत्थर में समा जाते हैं और फिर लाखों साल तक उसी रूप में पड़े रहते हैं, उसी रूप में पड़े रहते हैं। जब खुदाई होता है तो पता चलता है तो ये फॉसिल है यानी जीवाश्म है। तो जीवाश्म आप लोग आसानी से समझ गए होंगे। अब प्रजाति समझना है, क्या समझना है, प्रजाति। देखिए यहाँ पे प्रजाति, प्रजाति या स्पीसीज, यहाँ पे स्पीसीज के मीनिंग है जीवों का एक ऐसा समूह है, ध्यान दीजिए, प्रजाति या जो स्पीसीज होता है क्या है, जीवों का ऐसा समूह है, क्या है, समूह, समूह होता है जिसके नर मादा मिलकर बच्चे पैदा कर सकते हैं। क्या है, स्पीसीज के क्या होता है, एक ऐसा समूह होता है जिसके नर और मादा, जैसे मान लीजिए मनुष्य का ही स्पीसीज ले लीजिए, जैसे मनुष्य का ही स्पीसीज ले लीजिए आप लोग, तो मनुष्य की स्पीसीज में क्या आएगा, तो मनुष्य की स्पीसीज में लड़की, औरत, लड़का, बूढ़ा या बुढ़िया, हर चीज़ आएगी कि नहीं आएगी। यानी कहने का मतलब आप लोग को ये हो गया कि कोई भी अगर स्पीसीज है या प्रजाति है तो वो ऐसा समूह रहेगा, ऐसा समूह होता है जिसका नर मादा मिल के बच्चा पैदा कर सकते हैं। अब कहीं ना एगो मनुष्य ले लीजिए, एगो आ, ले लीजिए घोड़ा, बच्चा पैदा कर लेंगे जी नहीं ना, तो वो एक स्पीसीज के अंतर्गत नहीं आएंगे। मतलब मनुष्य में सिर्फ मनुष्य एक स्पीसीज हो गया, समझ गए कि नहीं। कुत्ता में एगो कुत्ता तो सब इस, जो जो कुत्ता है कितना कोई भी प्रकार का हो वो एक स्पीसीज में आ गया, ठीक ना। तो वो क्या कर सकते हैं, बच्चा पैदा कर सकते हैं, तो एक स्पीसीज में आते हैं। उनके बच्चे भी आगे प्रजनन करने यानी संतान उत्पन्न करने में समर्थ होते हैं, उनके बच्चा भी संतान उत्पन्न करेगा अगर एगो स्पीसीज के रहेगा तब। On the origin of species, on the origin of species के बारे में देख, देखना है आप लोग, तो इसको चलिए ऊपर कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, on the origin of species, Charles Darwin, क्या चार्ल्स डार्विन द्वारा लिखित पुस्तक on the origin of species. देखिए ये प्रश्न आप लोगों को एग्जाम के लिए कितना बेटर है, आप लोगों को एग्जाम के लिए ऐसा ऐसा ही प्रश्न ही तो देता है कि ए, कह देगा ना चार्ल्स डार्विन का लिखा हुआ पुस्तक कौन सा है, तो आप लोग ये भी दे दे और, और भी तीन ऑप्शन दे दे, तो ये आप लोग को रहेगा, तो सही कर लीजिएगा। On the origin of species Charles Darwin का दिया गया है ना, on the origin of species, ठीक ना। 24 नवंबर सन अठारह सौ उनसठ को प्रकाशित की, जिसमें यह दलित, दलील की गई कि मानव का विकास जानवरों से हुआ है। क्या हुआ है, जानवरों से। किसने, तो डार्विन। हम आप लोगों को शुरू में बताए थे, तो डार्विन क्या बताए हैं कि हम लोग बंदर थे, बंदर से हम लोग विकसित हुए हैं। तो यहाँ क्या डार्विन बताए हैं इस पुस्तक में, कौन सी पुस्तक, दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में बताए हैं कि मानव का जो विकास हुआ है किससे हुआ है, जानवरों से हुआ है। जानवरों से ही क्रमिक रूप से, रूप से विकसित होकर अपने वर्तमान रूप में आया है। अपने वर्तमान रूप से, जैसे आज के जो रूप है ना हम लोग का, इस रूप में आए हैं, तो अपने वर्तमान रूप में आने से पहले क्या थे हम लोग, तो एक जानवर के रूप में थे। जानवर से ही हम लोग विकसित होके मानव बने हैं। अब देखिए प्राइमेट, प्राइमेट और नॉन प्राइमेट, ये कहने का शब्द है इंग्लिश, प्राइमेट और नॉन प्राइमेट। तो देखिए प्राइमेट के बारे में देखिए, स्तनपायी प्राणियों के एक अधिक बड़ा समूह है। क्या है? बड़ा समूह। स्तनपायी मतलब जो अपने बच्चा को, जो अपने संतान का दूध पिलाता हो, तो स्तनपायी प्राणी कहलाएगा, ठीक ना। तो एक बड़ा समूह है, इसमें बानर, लंगूर, मानव शामिल है। ये सब अपने बच्चों को क्या करता है? दूध पिलाता है, तो स्तनपायी है। ये लोग का स्तन का विकास होता है, है कि नहीं? तो स्तन का विकास होता है तो स्तनपायी प्राणी है ना। स्तनपायी में जैसे होता है बानर, लंगूर, मानव, ये सब क्या है? शामिल है। तो ये सब क्या कहलाएंगे? प्राइमेट। क्या होता है? प्राइमेट। और प्राइमेट में आप लोगों को आता है, जैसे मान लीजिए पढ़ने के लिए, तो ये पढ़ने के लिए आप लोगों को आएगा मासिक चक्र आप लोग को। तो बायोलॉजी में ये मासिक चक्र आप लोग को डिटेल्स से जानना होता है। आप लोग खुद मेरा बारहवीं के बायोलॉजी के वीडियो देखिएगा तो उसमें समझ में आ जाएगा आप लोग को। आप लोगों को एग्जाम देना है या नहीं, आप लोग नॉलेज के लिए पढ़िए, जानिए, सुनिए, समझिए, है ना। अब चलिए होमो, तो प्राइमेट में आप लोग को जान लीजिए, प्राइमेट में होता है क्या? मासिक स्राव या पीरियड्स का आना, ठीक ना। ये मतलब प्राइमेट में होता है। नॉन प्राइमेट में क्या होता है? तो नॉन प्राइमेट में मासिक ये सब नहीं आता है, रज्जो धर्म कहलाता है उसको। क्या कहलाता है? रज्जो धर्म, ठीक ना। चलिए अब यहाँ पे देखिए, होमो, होमो मतलब लातीनी भाषा में, लातीनी या लैटिन भाषा का ये शब्द जिनका अर्थ है आदमी। होमो माने, होमो क्या है? होमो लैटिन भाषा है। क्या है? लैटिन भाषा है। और लैटिन में क्या होता है? होमो माने आदमी होता है। इसमें स्त्री पुरुष दोनों शामिल है। आदमी कहने का मतलब जान रहे हैं, इसमें स्त्री पुरुष दोनों ना आदमी कहला ऐसे कहता है। आजकल के आदमी बहुते मतलबी हो गए बान, तो इसमें लड़का लड़की दोनों कहा जा रहा है, ऐसा नहीं है। तो वही है कि जो लैटिन नाम में होमो को कहा जाता है आदमी। आदमी कहने का मतलब ये जान लीजिए दोनों शामिल है, स्त्री और पुरुष दोनों है। होमो के प्रकार, अब क्या होमो के प्रकार देखिए, जैसे यहाँ पे आप लोग जानते होंगे होमो के प्रकार। होमो के प्रकार, तो होमो वैज्ञानिकों ने इसे कई प्रजातियों में बांटा है। होमो को कई प्रजातियों में वैज्ञानिक बांट दिया है। होमो है हैबिलिस, होमो इरेक्टस, होमो सेपियंस। तो हम लोग क्या है? होमो सेपियंस है, ठीक ना। तो होमो को ही कई भागों में बांट दिया गया है। तो औजार निर्माता को कहा जाता है होमो हैबिलिस। हैबिलिस माने औजार निर्माता जो हथियार उथियार बनाता है। होमो एक्ट्रेस, तो होमो एक्ट्रेस नहीं, एक्ट्रेस नहीं है, होमो अरेक्टस। होमो अरेक्टस है माने सीधे खड़े होकर पैरों के बल चलने वाला, है ना। उसके बाद होमो सेपियंस जो कि चिंतनशील, क्या चिंतनशील मनुष्य। तो हम लोग चिंतनशील मनुष्य है, हम लोग को चेतना है, है ना, चेतना का विकास है, तो होमो सेपियंस है। क्या है? होमो सेपियंस है। उसके बाद देखिए ऑस्ट्रेलोपिथिकस। ऑस्ट्रेलोपिथिकस, तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलोपिथिकस के बारे में देखिए, यह लातीनी, लातीनी या लैटिन भाषा का, इंग्लिश में लैटिन कहते हैं, हिंदी में लैटिनी। तो लैटिन भाषा शब्द ऑस्ट्रल, जिसका अर्थ दक्षिणी और यूनानी भाषा के पिथिकस का अर्थ है। पिथिकस का अर्थ क्या? बानर। क्या होता है? वानर होता है, से मिलकर बना हुआ है। यह नाम इसलिए दिया गया क्योंकि मानव के आद्य रूप में उसकी एप माने वानर अवस्था के अनेक लक्षण बरकरार है। माने मानव में कहा जाता है कि वानर का अनेकों लक्षण बरकरार है। सही बात है, कुछ कुछ होता है, है कि नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे आप लोगों को। तो बानर का कुछ लक्षण शामिल है लेकिन हम लोगों को पूछ नहीं है, ये भी बात आप लोग याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे आगे देखिए आप लोग, आगे जो है ऑस्ट्रेलोपिथिकस की विशेषताएं। ऑस्ट्रेलोपिथिकस की विशेषताएं। ऑस्ट्रेलोपिथिकस का मस्तिष्क होमो की अपेक्षा बड़ा होता है। ऑस्ट्रेलो जो पिथिकस है उसका मस्तिष्क क्या होता है? सिर बड़ा होता है। क्या होता है? बड़ा होता है। किसकी अपेक्षा? तो होमो की अपेक्षा। अच्छा, और क्या होता है? तो इनके जबड़े भारी होते हैं। ऑस्ट्रेलोपिथिकस का जबड़ा क्या होता है? भारी होता है, मतलब जुबान या जबड़ा का ये भारी होता है। इसके दांत भी बड़े होते हैं। ऑस्ट्रेलोपिथिकस के दांत क्या होते हैं? बड़े होते हैं। तो कहें सर हम ऑस्ट्रेलोपिथिकस नहीं जाने हैं, तो बाबू देखिए ये सर्च कर लीजिएगा आप लोग, सर्च कर लीजिएगा, चित्र आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। तो ऑस्ट्रेलोपिथिकस जो है कैसा होता था चित्र देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। अच्छा, तीसरा जो है हाथों की दक्षता सीमित थी। हाथों की जो दक्षता था वो क्या था? सीमित ही था, माने माने हर एंगल में नहीं मूवमेंट कर सकता है। सीधे खड़े होकर चलने की क्षमता अधिक नहीं थी, माने ये लोगों के पास दांत जबड़ा बड़ा बड़ा था लेकिन सीधा होकर चलने की क्षमता नहीं था, सीधा नहीं होकर चलता, थोड़ा सा मतलब झुका हुआ रहता था जानवर के जैसा। ये अपना अधिक समय पेड़ों पर गुजारते थे। ऑस्ट्रेलोपिथिकस जो है कहाँ गुजारते थे? तो पेड़ों पे। ये अपना समय जो है अधिक समय पेड़ पे गुजारते थे। ये जंगल में रहने वाले थे ये सब ऑस्ट्रेलोपिथिकस। ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो में अंतर, ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो में अंतर जानना है, जिसे कहने का मतलब है मान लीजिए ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो में अंतर। तो ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो में अंतर देखिए, ऑस्ट्रेलोपिथिकस के जान लीजिए पहले, तब होमो जानेंगे, ठीक ना। ऑस्ट्रेलोपिथिकस का मस्तिष्क होमो की अपेक्षा बड़ा होता है। होमो का मस्तिष्क जो छोटा होता है, ऑस्ट्रेलोपिथिकस का क्या होता है? बड़ा होता है, ठीक ना। इसके जबड़े भारी होते हैं, ऑस्ट्रेलोपिथिकस के जबड़ा भारी होता है। इसके दांत भी बड़े होते हैं। हाथ की दक्षता सीमित होती है, सीधे खड़े होकर चलने की क्षमता होती है। ये अपना अधिक समय पेड़ों पर गुजारते हैं। ये तो आप लोग को अभी भी बताए थे जी ऑस्ट्रेलोपिथिकस के बारे में। तो अब होमो के बारे में देख लीजिए, अंतरे के आधार पर देखिए ना, तो होमो के देखिए, जैसे कहने का मतलब आप लोग को है होमो। होमो जैसे माने हम लोग भी होमो हैं, माने हाँ हम लोग जैसे है ना होमो है। इनका मस्तिष्क ऑस्ट्रेलोपिथिकस के अपेक्षा छोटा होता है। क्या होता है? ऑस्ट्रेलोपिथिकस के अपेक्षा छोटा होता है। इनके दांत छोटे आकार के होते हैं। जैसे हम लोग के दांत छोटे आकार के नहीं है जी। अच्छा जबड़ा भी माने हल्का है। ये हाथों के अच्छा उपयोग कर लेते हैं। हाथ का हम लोग अच्छा उपयोग कर लेते हैं, बहुत सारा चीज़ खेल खेल लेते हैं, दौड़ जाते हैं, काम कर लेते हैं, तो हाथ का अच्छा उपयोग कर लेते हैं, लेकिन जानवर उतना नहीं कर पाता है, या कुछ मैंने ऑस्ट्रेलोपिथिकस नहीं कर पाता जितना होमो अपना हाथ को घुमा लेता है, कर लेता है। इनमें सीधे खड़े होकर चलने की क्षमता अधिक होती है। जैसे जो होमो है, जैसे हम होमो है तो होमो में क्या है, सीधे खड़ा होकर चलना है कि नहीं, लेकिन ऑस्ट्रेलोपिथिकस में सीधे चलने की क्षमता नहीं होती है। यहाँ पे देखिए होमिनॉइड, होमिनॉइड, तो होमिनॉइड आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए यह बंदरों से कई तरह से भिन्न होते हैं। होमोनॉइड जो होते हैं बंदरों से कई तरह से भिन्न होते हैं। इनका शरीर बंदरों से बड़ा होता है और इसकी पूंछ नहीं होती है। इसकी पूंछ नहीं होती किसकी? तो होमिनॉइड की। होमिनॉइड की पूंछ नहीं होती है। मनुष्य से जो शरीर होता है माने बंदरों से कई तरह से भिन्न होते हैं, अलग होते हैं। जो बंदर से शरीर जो होता है बड़ा होता है। तो होमोनॉइड बंदरों से कई तरह से भिन्न होते हैं, ठीक है। उसका शरीर बंदरों से बड़ा होता है और उसकी पूंछ नहीं होती है होमोनॉइड में, ठीक ना। ये सब दोनों तीनों लाइन जानते चलिए, आप लोग नोट बनाते चलिएगा, लिखते चलिएगा, ताकि आप लोग को अच्छा लगेगा जानने में, पढ़ने में, सीखने में भी या रिवीजन करने में भी। होमोनिडों के विकास और निर्भरता की अवधि भी अधिक लंबी है। इसके विकास और निर्भरता की कहानी बहुत ज़्यादा अधिक है। होमोनिड क्या? होमोनिड, यहाँ पे देखिए होमोनिड, केवल सब के सब मनुष्य के प्रजाति है ये सब, भले अलग अलग मनुष्य, कोई बहुत गोरा है बहुत काला है ना, इस तरह से देखते होंगे तो अजीब अजीब भी थोड़ा सा है। तो होमोनिड, होमोनिड, होमोनिडेई नामक परिवार के सदस्य होते हैं। इस परिवार में सभी रूपों में मानव प्राणी शामिल है। क्या है? मानव प्राणी शामिल है। किस परिवार में? तो होमिनिड, होमिनिडेई, होमिनिड, होमिनिडेई, ठीक ना। तो इसमें क्या होता है? मानव प्राणी शामिल है। होमोनिड की विशेषताएं माने खासियत, माने खास क्या है इसमें, होमिनिड में खास क्या है, खासियत क्या है? देखिए इनके मस्तिष्क का आकार बड़ा होता है, इनके मस्तिष्क के जो आकार होता है साइज बड़ा होता है। इनके पास पैरों के बल सीधे खड़े होने की क्षमता होता है, पैरों के बल सीधे खड़ा होकर चलता है ये। कौन? तो होमोनिड। ये दो पैरों के बल चलते थे। इनके हाथों में विशेष क्षमता जिससे वह औजार बना सकता था और उसका इस्तेमाल कर सकता था। कौन? होमोनिड। होमोनिड थोड़ा सा अच्छा खासा मनुष्य था, डेवलप ही हो गया था, बाद में चल के और डेवलप हुआ है। होमोनिडों के अभिक्रिय अफ्रीका में उद्भव के प्रमाण, जिसे होमोनिड जो है, होमोनिडो, तो होमोनिडो का मिला है तो अफ्रीका में उद्भव हुआ है, अफ्रीका में लोगों का जन्म हुआ है और वहीं पे इसका प्रमाण मिला है। क्या मिला है? प्रमाण मिला है। इसके दो प्रमाण हैं। कौन को प्रमाण है? दो प्रकार हैं।
अफ्रीकी बानरों माने एप का समूह होमिनिडों से बहुत अधिक गहराई से जुड़ा रहता है। सबसे प्राचीन होमोनिड जीवाश्म जो ऑस्ट्रेलोपिथिकस वंश में जीन्स से है, जो पूर्वी अफ्रीका में पाए गए हैं और अफ्रीका के बाहर पाए गए जीवाश्म इतने पुराने नहीं हैं। अफ्रीका में जो पाए गए जीवाश्म है उतना पुराना नहीं है, तो मतलब यहाँ कह सकते हैं बहुत पुराना जीव नहीं रहता था अफ्रीका में। अब यहाँ पे देखिएगा आप लोग, जैसे होमोनिड और होमोनाइड में अंतर, एगो होमोनिड हो गया, एगो होमोनाइड होता हो गया। तो आप लोग से कहेंगे कि सबसे पहले आप लोग इसके आप दोनों का फोटो देख लीजिएगा, तब आप लोग को अंतर देखने में माने आसानी होगी। हम लोग देखे नहीं है, बात ये है, हो आदि मानव नहीं देखे हैं तो मस्तिष्क जल्दी नहीं समझ पाता है, लेकिन पुस्तक में आप लोग समझ लीजिएगा होमोनिड और होमोनाइड। यहाँ पे देखिए, तो पहले होमोनिड के बारे में देखते हैं। होमोनिड, इसका होमोनाइडो की तुलना में मस्तिष्क छोटा होता है, दिमाग क्या होता है, छोटा होता है। किसका? होमोनिड का दिमाग छोटा होता है, किसके तुलना में? तो होमोनाइड के तुलना में। ये सभी खड़े होकर पिछले दो पैरों पे बल चलते हैं। होमोनिड जो होता है दो पैरों पे चलता है। अच्छा, इसके हाथ विशेष किस्म के होते हैं जिसके सहारे हथियार बना सकता है, जिसे इस्तेमाल कर सकता है। तो किसमें? तो होमोनिड में क्षमता था हाथ में कि हथियार बना सकता है। इसकी उत्पत्ति लगभग छप्पन लाख वर्ष पूर्व हुआ, छप्पन लाख वर्ष पूर्व, आप लोग खुद समझ सकते हैं। अब होमोनाइड देखिए, होमोनाइड, तो यहाँ पे देखिए होमोनाइड, तो होमोनाइड कैसा मानव था? इसका जो इसका मस्तिष्क है होमोनिड की तुलना में बड़ा होता है, माने होमोनिड का मस्तिष्क छोटा और होमोनाइड का मस्तिष्क बड़ा होता है। वे चौपाए थे, क्या है? चौपाए है ना, चार पैरों पर रहने वाले, यानी चार पैरों के बल चलते थे, चौपाए थे, ठीक। लेकिन उनके शरीर का अलग हिस्सा और एक अगले दोनों पैर लचक लचकदार होते थे। इसकी हाथों की बनावट भिन्न थी और इसकी औजार का उपयोग करना न, नहीं सीख सकते थे। जो होमोनाइड नाइड थे औजार बनाना नहीं सीखे थे। अच्छा, इसकी उत्पत्ति होमोनिडों की उत्पत्ति से पहले का माना जाता है। होमोनिड का जो उत्पत्ति है होमोनिडों के पहले से क्या होता है, माने पहले क्या माना जाता है उसकी उत्पत्ति, कि मैंने कहने का मतलब इसे होमोनाइड जो है ना, होमोनाइड का पहले जन्म हो गया था, तब होमोनिड का जन्म हुआ था, होमोनिड, ठीक ना। चलिए, अब इतना आप लोग समझ लिए होंगे, इतना पढ़ लिए होंगे, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। अब यहाँ से आप लोगों को पढ़ना है, जैसे मान लीजिए आदि मानव है पुराने ज़माने के लोग, तो वो लोग कैसे जीते थे, जिसे कहने का मतलब आदिकालीन मानव किस प्रकार भोजन ग्रहण करता था, माने कैसे वो खाता था, भोजन कैसे ग्रहण करता था। तो आप लोग को भोजन ग्रहण करने के लिए बताए थे, बता देंगे आप लोग को। जिससे महिलाएं हैं ना, तो महिला लोग घर में रहती है अभी भी, महिला लोग को अभी से ही नहीं, बहुत पहले ही से आदि मानव के वजह ही, आदि मानव जब शिकार करने जाता था तो महिला लोग गुफा में रहती थी, घर में रहती थी, अपना बच्चा का सेवा सत्कार देख रेख निगरानी करती थी। ये लोग शिकार लेके आता था तो खिलाता था, सब लोग खाता था, पैसा से उन लोग का मतलब नहीं था उस समय।
तो चलिए आगे आने वाले हम लोग जो आदि मानव का जो भोजन है, भोजन कैसे ग्रहण करता था, क्या ग्रहण करता था, वो चीज़ हम लोग जानेंगे अगले क्लास में, यानी अगले वीडियो में। अगले वीडियो देखिएगा आप लोग को। तो खैर इसमें इतना आप लोग को समझ में आ गया होगा, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं है। अब आप लोगों को लगता होगा कि सर हमको ये चीज़ pdf चाहिए, तो देखिए अगर आप लोग सभी को pdf चाहिए तो आप लोग आसानी से इसका देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा, veer coaching centre, all subject का आप लोग को pdf मिल जाएगा। veer coaching centre आप लोग इंस्टॉल कर लीजिए, veer coaching centre। अब देखिए veer coaching centre आप लोग इंस्टॉल कीजिएगा ना, तो वहाँ पे आप लोगों को पढ़ने के लिए मिलेगा आप लोग को क्लास टेंथ, क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ। क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो कोर्स है यहाँ पे आप लोग को ए, एक हज़ार रुपया है। कितना है? एक हज़ार रुपया है। क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो कोर्स है आप लोग को एक हज़ार है। जो टेंथ का कोर्स है पाँच सौ रुपया है, एक साल के लिए पाँच सौ रुपया। सोच लीजिए कि डेली दो रुपया भी नहीं हुआ, इतना सस्ता आप लोगों को कोर्स मिल रहा है। कोर्स में आप लोगों को पढ़ने के लिए असाइनमेंट, notes, animation video, मतलब थ्री डी वीडियो जो होता है ना, आप लोगों को एकदम देखने में मजा आएगा। थ्री डी वीडियो, डिजिटल notes आप लोग को पढ़ने के लिए मिलेगा, डाउट सोल्व मिलेगा आप लोगों को, live class, recoded class, उसके बाद अंत में आप लोग को test series मिलेगा। जैसे मान लीजिए आप पूरा चैप्टर खत्म कर लिए, याद कर लिए, रिवीजन कर लिए, डाउट पूछ लिए, अपना हर चीज़ कर लिए, तो अब इसके टेस्ट दीजिएगा ना, तो टेस्ट देने के लिए test series भी बनाया गया है। इस ऐप पे आप लोग ज्वाइन होकर पढ़ सकते हैं। अस्सी परसेंट और नब्बे परसेंट रिजल्ट हम लोग देने के लिए पूरा तैयारी चल रहा है आप लोग को। तो अस्सी परसेंट की गारंटी लेकर हम बोलते हैं आप लोग को। और किसी को कोई दिक्कत होगा तो, हो तो होता है तो मेरे नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लेगा। मेरा नंबर है आप लोग को eight three four zero four five three nine six four, तो इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ठीक है, आप लोग को आने वाले अगले वीडियो में आए के बाद हम लोग बताएंगे, आप लोग भी जानिएगा। तो हम मिलते हैं आप लोग को अगले वीडियो यानी अगले क्लास में। बस आपसे ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और channel को Subscribe और वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो ठीक है, आप लोग को मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।